वदाय डॉक्टर आशिश देश्मुक ने अपने पिता रंजित बापु देश्मुक की श्रत्ता में बाप मानुस पुस्तक निकी इस किताब का वेमोचन मधुकर भावी और प्रसिद्ध साहित तिकाद डॉक्टर रविंडर शोपनी की उपस्दित में आशित क्या गया कारिक्रम की अधिक्ष्य यश्वन राउचवान प्रतिश्टान मंदल केंडर की अधिक्ष्य डॉक्टर गिरिश कांदिती तो पुस्तक वेमोचन समारू का आयचन यश्वन राउचवान प्रतिश्टान मंदल केंडर नाकपुर द्वारा क्या गया था पुर्वविधाय डॉक्टर आशिश देश्मूग इन्होंने अपने पिता के श्रद्धा में बाप मानुस किताब लिखी जिसका विमोचन आज संपनवा है देखा जाए तो ये उनका आत्मचरीत रहे रंजित बाबु देश्मूग इनका गारेकाल बहुत बड़ा है पंचाज समीति के सभापती से लेकर विविध विभागों के मंत्री से लेकर राज के मुख्यमंती होनी तक का सफर इस किताब में लिखा क्या है जिससे राज के राजनिती पर प्रकास डाला जा सकता है रंजित बाबो देश्मुग ये राज्य के सबसे बड़े नेत्रुद्व थी, ऐसे ही नेत्रुद्व पर उनका बेटा होने की नाती येक किताब लिगी है, जिसका आज विमोचन क्या क्या है? यांचा वर मी पुस्तक लिला है, रंजीत देश्मुग नावाचा बाप मनुस। खरया अर्थानी तेंचा जीवनाचा आत्मा चरित्रा है, और तेंचा पंचा समीती चा सबापती पासून, ते विवीद खात्याचे मंत्री कांग्रेश्चे राज्याचे दोंदा प्रदेश देख्ष और यांचा नेत्रुत्व मुख्य मंत्री होनाचा तेंचा स्वपना है, यां सर्व संदर्भा मदे मी येचा मदे विवीध विशयान वर उल्गडा केला है, नकिस यां पुस्तकांचा माध्य मातून यां राज्याचा राज्यकारना वर पुषकर सा प्रकास पनि रंजित वबु देश्मुक हे विधर वातले कांग्रेस सार्वात मोठा जे नेत्रुत्व होता, जे यां राज्याचा राज्यकारना वर अधिराज्यक करता ता, अशाया मांसान वर मुलगाना तैने, मी जे उस तक लिला है, ते आज लोकाना अरपित करता है इस किताब का विमुचन मदुकर भावे इनके हातों ये श्वत्राव चवान प्रतिष्टान की माथ्यन से संपन वाहे विधार डॉक्टर आशिश देश्मुक इन्होंने किताब पढ़ने की अपिल पी इस समय की है कैमरा परसन राजकुमार मोहट के साथ शितिजाद देश्मुक की रिपूर